हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का यूनिट थर्ड पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, किस तरह के टॉपिक्स हैं, इन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के क्वेश्चंस हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। इसका बेनिफिट ये होगा कि आप कम टाइम में अपना पूरा syllabus कवर कर सकते हो, सेलेक्टिव स्टडी कर सकते हो, पूरा ना पढ़कर जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसी को पढ़ोगे, उससे syllabus आपका कवर हो जाएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। यूनिट थर्ड की मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम बात करने वाले प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों के बारे में कि स्टार्टिंग के टाइम में कौन-कौन से ऐतिहासिक नगर थे, किस प्रकार की उनकी व्यवस्था थी, नगरीय व्यवस्था किस प्रकार का था, जीवन जो व्यापन का तरीका था वो किस प्रकार का था, किस तरह से उनकी डिपेंडेंसी थी नगरों के ऊपर में, वो उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा चैप्टर आता है चैप्टर नंबर टेन, जिसके अंदर में हम बात करते हैं उत्तर भारत में प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों के बारे में। ठीक है, तो उत्तर भारत के किस प्रकार के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर थे, उनकी विशेषता क्या थी, वो पहला हमारा क्वेश्चन रहता है। क्वेश्चन यहाँ पे बन के आएगा कि उत्तर भारत के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों नगरीय केंद्र की विशेषता बताइए। तो इसके अंदर में आप क्या डिफाइन करोगे कि उनके आकार किस प्रकार के थे, ठीक है, उनका नगर व्यवस्था किस प्रकार का था, ठीक है, साथ साथ में अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे जनसंख्या किस प्रकार के थी उनकी, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। ठीक है, जनसंख्या हमने बात कर लिया, तो व्यापार किस प्रकार से वो करते थे, ठीक है, व्यापार का केंद्र किस तरह से स्थापित किए गए, ठीक है, व्यापार के केंद्र केंद्र में राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार की थी उनकी, ठीक है, राजनीतिक व्यवस्था की अगर हमने बात कर ली तो उसके बारे में सत्ता का केंद्रीकरण किस प्रकार से किया गया, मतलब राजा के हाथ में था, जनता के हाथ में थी, किस प्रकार से था, ठीक है। और यहाँ पे हमने देख लिया कि शिल्प केंद्र, जो कलाकृति होती थी, शिल्प केंद्र किस तरह से स्थापित किया गया, ठीक है। और यहाँ पर हम देखेंगे कि धर्म के आधार पर धार्मिक भवनों का निर्माण किया गया नहीं किया गया, इन सब चीज़ों के बेसिस पे अगर हम लिखेंगे तो एक अच्छा सा हमारा टॉपिक बन जाएगा। मतलब ये सारे पॉइंट्स आपको उत्तर भारत के अंदर में देखने के लिए मिलेंगे और जैसे ही आप इन पॉइंट्स को कवर करोगे तो आपका पूरे क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन सिंपल सा ही रहता है कि उत्तर भारत के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों की विशेषता बताइए, ठीक है, तो इनके बेसिस पे आप यहाँ पे आंसर लिख सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर इलेवन, जहाँ पे हम बात करते हैं प्राचीन नगरों के अभ्युदय और पुरातत्व के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्रों की विशेषताओं के बारे में, जहां पे हम दक्षिण भारत को डिफाइन करेंगे। चैप्टर सेम है, ऊपर वाला नीचे वाला दोनों चैप्टर सेम है, चैप्टर नंबर टेन और इलेवन। बस यहाँ पे ऊपर में हम उत्तर भारत के बारे में बात कर रहे थे और यहाँ पे हम दक्षिण भारत की बात करेंगे। तो इसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पे दो टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं। पहला टॉपिक रहता है कि दक्कन के अंदर में नगरीकरण व्यवस्था किस प्रकार की थी, दक्कन के अंदर में। तो दक्कन की अगर नगरीय व्यवस्था को बताओगे तो यहाँ पे आता है सबसे पहले विनिमय प्रथा, ठीक है। विनिमय क्या होता है कि किस तरह से मुद्रा से पहले लेन देन की जाती थी, उसके बारे में बार्टर सिस्टम जिसे हम बोलते हैं, और उसके बाद में मुद्रा आने के बाद किस तरह से लेन देन की गई, ठीक है, और साथ साथ में उनके नगर किस तरह से उसका स्वरूप उसके अंदर में परिवर्तन आया, इसके कारण से वो यहाँ पे आप डिफाइन करोगे। यहाँ पे जो दूसरा टॉपिक रहता है इंपॉर्टेंट रहता है, कई बार टॉपिक लिख, टिप्पणी लिखने के लिए आ जाता है, टॉपिक लिखने के लिए आ जाता है, तो रहता है तमिलकम क्षेत्र। प्रारंभिक तमिलकम क्षेत्र किस प्रकार का था, तो उसको लेकर यहाँ पे एक टॉपिक रहता है तमिलकम क्षेत्र का। तो तमिलकम क्षेत्र को अगर आप डिफाइन कर रहे हो तो नॉर्मली क्या है, तमिलकम क्षेत्र के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलती है, तो संगम साहित्य से मिलती है, ठीक है। कावेरी घाटी, पल्लार बेसिन हो गया, बेगराई घाटी हो गया, ताम्रपाणी घाटी हो गया, ठीक है, तो ताम्रपर्णी घाटी, इन सब के आसपास का जो पूरा क्षेत्र था वो तमिलकम क्षेत्र के तौर पे जाना गया। तो किस तरह से इनका नगरीय व्यवस्था विकसित हुआ, किस तरह से इस विकास किया इन्होंने, ठीक है, तो वो पूरा इसको डिफाइन करोगे और नंबर इसके बेसिस पे मिलेंगे आपको अगर अच्छे से आप डिफाइन करके आते हो तो। बस एमए के अंदर में एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो चीज़ पूछा गया सिर्फ उसी को हमें डिफाइन करना है, फालतू का अगर आप बताओगे तो नंबर नहीं मिलते हैं। वर्ड टू वर्ड लिखो, ठीक है, फालतू की चीज़ें स्टोरी मत बनाओ, जो पूछा गया सिर्फ वो बताओ, ठीक है। अगले जो क्वेश्चन की ओर, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, सॉरी हमारा अगला चैप्टर है चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जिसके अंदर हम बात करते हैं नगरीय केंद्र और अन्य प्रकार के स्थान। अब देखो नगरीय केंद्र के अंदर में तो आ गया कि भैया ये वाला नगर व्यवस्था थी उत्तर भारत में, ये वाली नगर व्यवस्था थी दक्षिण भारत में, उसके अलावा भी कोई स्थान था क्या? तो नगरवाद से पूर्व बसावट, जैसे अब नगर आज के समय में हम दिल्ली में रह रहे हैं, पहला यहाँ पे टॉपिक आता है नगरवाद से पूर्व बसावट। ये टिप्पणी लिखने के लिए मेनली ये जो टॉपिक बताने वाला हूँ चैप्टर नंबर ट्वेल्व में, ये सारे टिप्पणी लिखने वाले टॉपिक्स हैं। तो यहाँ पे पहला टॉपिक रहता है नगरवाद से पूर्व बसावट, ठीक है। नगरवाद बनने से पहले कैसे बसा? आज मैं दिल्ली में रह रहा हूँ तो क्या दिल्ली आज से बीस साल पहले भी ऐसी थी? नहीं, बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी भाई। यहाँ पे जहाँ रह रहा हूँ वहाँ पे पहले चारों तरफ खेती होती थी और बीच में मेरा घर था। बाद में धीरे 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 पूरी तरफ घर ही घर है, ठीक है, पूरा एकदम कॉलोनी बस चुका है, एकदम बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, ये है, शोर शराबा सब कुछ है। तो उस तरह से किस तरह से विकसित हुआ, ठीक है, नगरवाद से पूर्व बसावट किस प्रकार से हुआ उसके बारे में यहाँ पे डिफाइन करोगे। दूसरा यहाँ पे टॉपिक रहता है जनपद और महाजनपद का, ठीक है, किस तरह से जनपद और महाजनपद रहे वो बताओगे। नगर और ग्राम के अंदर में क्या डिफरेंसेस है, नगर मतलब क्या शहर और ग्राम मतलब क्या गांव, तो उन दोनों के अंदर में क्या डिफरेंसेस है वो भी यहाँ पे टिप्पणी बेसिस पे यहाँ पे आ जाते हैं, तो इसको आप यहाँ पे पढ़ के बता सकते हो। यहाँ पे अगले चैप्टर की ओर बात करूँ तो मैं तेरह चैप्टर नंबर थर्टीन, जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं समकालीन ग्रंथों में नगर। अब देखो प्राचीन जो ऐतिहासिक ग्रंथ हैं उनके अंदर में नगर किस प्रकार से दिखाया गया, नगर व्यवस्था किस प्रकार से बताई गई, तो उसके बारे में आप बात करोगे। तो कौन कौन से ग्रंथों को बेसिस बनाकर आप बता सकते हो, जैसे अर्थशास्त्र हो गई जो मौर्य मौर्य साम्राज्य के टाइम पे लिखी गई थी अर्थशास्त्र, त्रिपिटक हो गई, सूत्र पिटक हो गया, ठीक है, काव्य साहित्य हो गया, पाली ग्रंथ हो गया, जैन धर्म बौद्ध धर्म के ग्रंथ हो गए, ठीक है, उनके अंदर में भी नगरों का वर्णन किया गया है। तो उनके बेसिस पे हम बता सकते हैं कि प्राचीन नगर किस प्रकार के थे, प्राचीन ग्रंथों में नगरों की कल्पना किस प्रकार से की गई है, तो उसके बेसिस पे आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। अगला जो हमारा चैप्टर रहता है चैप्टर नंबर फोर्टीन, जहाँ पे हम बात करते हैं तक्षशिला घाटी का, ठीक है, कि प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर तक्षशिला घाटी का किस तरह था, किस तरह का था। तो यहाँ पे तक्षशिला घाटी की अगर बात करोगे तो तक्षशिला घाटी को हम तीन नगरों में डिफाइन करके पढ़ते हैं, ठीक है। तीन नगर कौन कौन सी होती है, तो पहला आता होता है भीर टीला, भीर टीला, ठीक है, भीर टीला, भीड़ टीला किस प्रकार का था, तो कच्ची ईंटें यहाँ पे, कच्ची ईंटों का यहाँ पे प्रमाण मिलते हैं कि कच्ची ईंटों से घर बनाए जाते होंगे, भीड़ टीला। दूसरा यहाँ पे रहता है सिरकप घाटी का, ठीक है, सिरकप क्या था, इसको पार्थियन नगर भी कहा जाता है, तो सिरकप घाटी हो गया। और तीसरा जो रहता है सिरमुख, सिरमुख कहा जाता है उसको, तो वहाँ कुषाणों के द्वारा उसको निर्माण किया गया, ये इसके प्रमाण मिलते हैं। तो उसके हिसाब से आपको बताना है तक्षशिला घाटी किस प्रकार का था, प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर क्या थे वो बताना है। तो नॉर्मली इसके बेसिस पे कई बार तुलनात्मक क्वेश्चन बन जाता है कि तक्षशिला घाटी के अंदर में जो नगर व्यवस्था पाई गई वो बताइए, तो इसके अंदर में भीर टीला, सिरकप और सिरमुख आपस में तुलनात्मक बेसिस पे आप इसको डिफाइन करके लिख सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। तो इस पूरे यूनिट के अंदर में आपको इतना ही पढ़ना था। और अगर आप MA History के स्टूडेंट हो और मतलब वीडियो आपके लिए वैल्यूबल लग रही है और आगे भी आप जुड़ा रहना चाहते हो, आपको बहुत ज़्यादा लाभ उठाना है, तो सब्सक्राइब हमारे चैनल को जरूर कर लें, बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे आपको आने वाले समय में जो भी वीडियो डाला जाए तो आपको नोटिफिकेशन मिले। एंड रिक्वेस्ट आप सभी स्टूडेंट से ये रहने वाली है कि वीडियो का लिंक जो है ज़रूर अपने दोस्तों तक शेयर करें, अपने ग्रुप में डालें, जिससे उनको भी इस वीडियो का बेनिफिट मिले, वो भी इस वीडियो को देख सकें और उनको भी नंबर अच्छे मिल सकें। एंड फ्रेंड्स, एक सजेशन आप सभी स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है कि अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो पार्ट वन के लिए या फिर पार्ट टू के लिए, तो यहाँ पे MA History की सभी वीडियो डली हुई है The E Nub के ऊपर में, जिसमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो वीडियोस हैं लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो है, उसको जरूर देखें। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो है, इन सभी वीडियो से आपके जो सिलेबस है उसको कवर करने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगा। सारे चैप्टर्स की, सारे सब्जेक्ट की वीडियो डली हुई है एम एच आई जीरो वन से लेकर एम एच आई जीरो टेन तक की, तो उसको जरूर देखें एक बार, जिससे आपको बेनिफिट हो। और जो भी रिस्पॉन्स होगा आपका इस वीडियो के ऊपर में, उसके बाद ही मैं नेक्स्ट जो यूनिट है उसको मैं करवाऊंगा। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.